Good morning friends, welcome to my seema's kitchen. तो फ्रेंड्स, आज हम kale chane की एक रेसिपी बनाएँगे और ये खाने में तो टेस्टी होती है, साथ में protein इसके अंदर kale chane के अंदर भरपूर मात्रा में होता है, तो इसलिए हेल्थ के लिए भी बहुत ही अच्छी होती है। घर में आप इसको वीक में एक दिन बना सकते हैं, इससे सभी को भरपूर मात्रा में protein भी मिलता रहेगा। तो इसके लिए मैंने 200 ग्राम चने हैं, इनको हमने 10 से 12 घंटे के लिए पानी के अंदर गला कर रख दिया है। तो ये देखिए 10 से 12 घंटे के बाद में ये एकदम से फूल के दुगने हो गए हैं। ये kale chane, इन चनों के पानी को हम अलग कर देंगे और इनको प्रेशर कुकर के अंदर डालेंगे। प्रेशर कुकर के अंदर डालकर जितना इत-, इन, इनके अंदर हम 2 गिलास पानी डालेंगे, इतना जितने में कि ये चने अच्छे से डूब जाएं और थोड़ा सा पानी और ऊपर रहे, इतना इसके अंदर हमें पानी डालना है। अब इसके अंदर ये 1 चम्मच वाइट नमक है, रेगुलर वाइट नमक, इसको डालेंगे। और नमक डालने के बाद में इसके अंदर ये खाने वाला सोडा है, एक चौथाई छोटी चम्मच खाने वाला सोडा इसको चने के अंदर डाल देंगे और प्रेशर कुकर का ढक्कन बंद करेंगे और इसके अंदर हम 8 सीटियाँ ले लेंगे। प्रेशर कुकर के अंदर 8 सीटी, चने थोड़े कड़े होते हैं तो इसलिए इसके इनके इनमें 8 सीटी लेना ज़रूरी है। तो 8 सीटी लेने के बाद में ये अच्छे से बॉयल हो जाएंगे। ये देखिए कितना पानी डाला था और, अ, सीटियाँ लेने में पानी भी थोड़ा जल गया है। तो 8 सीटी हमने ले ली है चने के अंदर और ये, अ, बहुत ही अच्छे से चने उबल कर रेडी हो गए हैं। अब ये नमकीन है तो इनको हम इसी तरह से कच्चे भी खा सकते हैं बिना, अ, तड़का लगाए, तब भी ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं और हेल्थ के लिए भी फ़ायदा करते हैं। मैं एक चना उठाऊंगी और इसको दबा कर देखूंगी अच्छे से उबल गए हैं, क्योंकि कच्चा, अ, चना अच्छे से उबल जाना चाहिए, वरना ये कच्चा रह जाएगा तो फिर ये पेट में, उम, दर्द भी कर सकता है, इसलिए इसको अच्छे से बॉईल करना ज़रूरी है। तो हमने एक कढ़ाई के अंदर मस्टर्ड ऑयल है 1 चम्मच, इसको पहले से ही गर्म कर लिया है। गर्म करने के बाद में इसमें 1 पिंच हींग इसको डालेंगे और आधा चम्मच जीरा है इसके अंदर इसको डालेंगे और जीरे को अच्छे से चटकने देंगे। गैस के फ्लेम को एकदम से स्लो कर लेंगे जब जीरा चटकेगा, क्योंकि जब गैस का फ्लेम हाई होता है तो जीरा उसमें जल जाता है, फिर उसके टेस्ट में भी अंतर आ जाता है। अब इसके अंदर हम मसाले ऐड करेंगे। आधा चम्मच ये लाल मिर्च पाउडर है, आधा चम्मच सौंफ पाउडर और आधा ही चम्मच इसके अंदर धनिया पाउडर डालेंगे और आधा चम्मच ये हल्दी पाउडर डालेंगे। इनको 2 से 3 सेकंड के लिए चलाएंगे और गैस के फ्लेम को अभी भी हम स्लो ही रखेंगे, वरना ये मसाले हैं जल सकते हैं। तो हमने 2 टमाटरों को अच्छे से पानी से वॉश करके और 2 ही हरी मिर्चों को भी पानी से वॉश करके और इनको छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है। इनको डाल देंगे हरी मिर्च और टमाटर को, और गैस के फ्लेम को अब हम लो टू मीडियम, मीडियम कर लेंगे और इनको, अ, पाँच से छः मिनट के लिए इनको हम भूनेंगे और इसके अंदर हम ये टमाटर डाले हैं तो इनके हिसाब से एक चौथाई छोटी चम्मच या फिर अपने टेस्ट के हिसाब से वाइट नमक है, इसको डाल दिया है, इसको डालेंगे और इसको चलाएँगे। इन, इनको पकने में पाँच से सात मिनट का ही टाइम लगेगा और गैस के फ्लेम को लो टू मीडियम ही रखना है। ना इस टाइम पर यदि हम गैस के फ्लेम को हाई कर देंगे तो टमाटरों की ग्रेवी अच्छे से नहीं बन पाएगी। आप देख सकते हैं टमाटरों ने तेल छोड़ दिया है। अब इसके अंदर हमें चना और चना को पानी के सहित ही डाल देंगे। अब इसको, अब इस, इसको हम चम्मच से चलाएँगे और चार से पाँच मिनट के अंदर इनमें एक अच्छा सा उबाल आ जाएगा और अब हम गैस के फ्लेम को हाई कर लेंगे। ये देखिए, तीन से चार मिनट के अंदर कितना अच्छा सा इसके अंदर बॉईल हो गए हैं टमाटर और ये सब्ज़ी। तो इनको हम अच्छे से और पकने देंगे। इनको अभी हम कम से कम पाँच से सात मिनट के लिए पकाएँगे, जिससे कि इसका टेस्ट अच्छा हो जाए और उसको बीच बीच में चलाते रहेंगे। ये देखिए, अब हम गैस के फ्लेम को स्लो कर देंगे और इसको अभी भी दो मिनट के लिए पकाएँगे। गैस के फ्लेम को स्लो करने के बाद में देखिए कितनी ये सब्ज़ी देखने में भी कितनी ही अच्छी लग रही है। अब हम गैस के फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। वह सब्ज़ी बनकर बिल्कुल रेडी है। और इसके ऊपर हम थोड़ी सी ये धनिया पत्ती है, फ्रेश धनिया पत्ती, इनको डाल देंगे। फ्रेंड, ये देखिए कितनी अच्छी सब्ज़ी बनकर तैयार है। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए।